टीम इंड़ा के कप्तान विराट कोहली का नाम इस वक्त दुनिया के सर्वशेष्ट बल्लेबाजों में शुमार किया जा रहा है फिछले कुछ वक्त में विराट को एक शांदार और परिपक्व क्रिकेटर के रूप में उभर कर सामने आये हैं इतने सालों बाद एक ऐसा क्रिकेटर आया है जो क्रिकेट के भगवान सचिन तंदुलकर के रिकॉर्ड को तोनी की शमता रखता है हर बल्लेबास आज विराट के नाम का खौफ खाता है लेकिन एक ऐसा भी वक्त था जब एक गेंदबास के सामने कोहली थर थर कापते थे कुहुली आज क्रिकिट के तीनों फॉर्माट में अपना लोहा मनवा चुके हैं लेकिन 2011 की वोल्ट कप में एक गेंदबास के सामने कुहुली की आँखों में तड़ था ये गेंदबास श्रीलंका के लसत मलेंगा है अमर्खान के साथ एक चार्ड शो के दोरान विराट कोहुली ने इस रास से परदा उठाया है विराट ने बताय कि 2011 के विशुकप के फाइनल माच के दोरान वे लसत मलेंगा के यॉर्कर से बुरी तरह डरे हुए थे बता दें कि 2011 में मुंबाई के वांकरे स्टेडियम में श्रीलंका के खिलाफ विशुकप फाइनल से पहले विराट कोहुली क्रिकेट के दुनिया के बड़े नामों में शामिल नहीं थे लेकिन लसत मलेंगा अपनी खुंखार गेंदबासी के लिए बड़े बड़े बले बाजो के लिए डर का सबब बने हुए थे जब सचिन के आउट होने के बाद विराट मैदान पर आये तो नहीं लसत मलेंगा की यॉर्कर का सामने करने से डर लग रहा था विराट ने बताया कि मुझे डर लग रहा था मलिंगा यॉर्कर नहीं डाले मैं पहले से ही बहुत नर्वस था लेकिन दो तीन गेंद के बाद मैं सेट हो गया बता दें कि आमिर और कोहली का ये शोद दिवाली के मौके बर दर्शकों तक बहुचेगा जिसमें इन दोनों ने अपनी लाइफ के कई सेक्रेट शेयर किये हैं न्यूज एक्सप्रेस के रिपोर्ट